हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel Yum Moms Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ तिल के पेड़े। तिल के पेड़े सर्दियों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है शरीर के लिए। मकरसंक्रांति आ रही है, उसमें भी ये नियम के लिए ज़रूर ही खाने के लिए स्पेशल बनाए जाते हैं हर घर में। तो चलिए इसके लिए हम सामग्री दिखा दे रहे हैं। देखिए, ये दो कप हम तिल ले लिए हैं। तिल को पहले अच्छे से हम एक घंटे पानी में भिगो देंगे, अच्छे से धो के थोड़ा सा हम मसल मसल के धोएँगे, जिससे पूरा इसका हल्का छिलका उतर जाए। इसको धो के सुखा देंगे, फिर इसको हम फ्राई करेंगे, थोड़ा सा हम सूखा भाजेंगे। तो आप जितना हो सके अच्छे से इसमें थोड़ा सा कंकड़ उंकड़ हो सफा कर लीजिएगा। एक बाउल हम गुड़ ले लिए हैं, जितना तिल लेंगे उससे आधा क्वांटिटी में हम गुड़ लेंगे। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट है, काजू बादाम, एक कप दूध ले लिए हैं, थोड़ा सा हम घी ले लिए हैं। अब इसे बना के भी हम दिखा दे रही हूँ। एक कढ़ाई हम गरम कर लेंगे। अब एक बाउल से हम दो कप, हम आपको दो बाउल हम नाप के दिखा दे रही हूँ। मेजरमेंट कर लीजिएगा, कोई बाउल हो या कप हो। दो बाउल हम तिल ले लिए। अब इसको हम पाँच से सात मिनट बिल्कुल धीमी फ्लेम में इसको रोस्ट करेंगे। थोड़ा सा हम चमक के लिए इसमें हम घी डाल देंगे। थोड़ा सा इससे क्या होगा, लाइटिंग थोड़ा देखने में काफ़ी सुंदर भी लगेगा, चमकीला रहता है। तो अगर चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। अब थोड़ा चटकने लगेगा, थोड़ा सा मेरा सुनहरा भुन के खुशबू जब आने लगेगा, हल्का ब्राउन कलर दिखने लगेगा, थोड़ा सा हाथों में भी डाल के आप मसल के देख लीजिएगा। जब छिलका अच्छे से उतरने लगे तो बस इसे निकाल लीजिएगा एक प्लेट में। मेरा हो गया, अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसको हम ठंडा करके फिर अलग साइड हम कर लेंगे। अब फिर से हम कढ़ाई ले लेंगे, उसमें एक कप हम दूध डालेंगे।
अगर आप दूध नहीं डालना चाहते हैं तो इस समय पानी भी डाल सकते हैं। एक बाउल हम गुड़ लिए हैं, दो बाउल तिल है तो एक बाउल हम गुड़ ले लेंगे। कम बेसी आप कर सकते हैं, ज़्यादा अगर गुड़ खाना चाहते हैं तो ज़्यादा भी गुड़ डाल सकते हैं। इलायची पाउडर हम आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिए। इससे खुशबू काफ़ी बढ़िया आएगा, बच्चे काफ़ी पसंद करेंगे। अगर milk आप नहीं डाल सकते हैं तो milk पाउडर भी डाल सकते हैं, इसमें उससे भी बच्चे खाना पसंद करें। ये हम ड्राई फ्रूट को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, काजू, पिस्ता, बादाम इसी में हम डाल देंगे। इसको भी हम मिला लेंगे। ये भी एक मिनट पक जाएगा, फिर हम चलाते रहेंगे अच्छे से। अब चेक कर लेंगे। जब तार बनने लगेगा तो समझिए, देखिए एक तार मेरा अच्छा से बनने लगा तो समझिए मेरा ये चाशनी रेडी हो गया। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। तिल जो हम भूज के रखे थे उसी को हम उसी में डालेंगे। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। चारों तरफ से हम मिला लेंगे इसे। फ्रेंड्स, मकरसंक्रांति आ रही है तो उसमें भी आप ये बना के रख लीजिएगा। ठंड के दिन में ऐसे भी खाने से सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। देखिए हम मिला लिए, अब इसको एक हम बाउल में निकाल देंगे। ये हम सारा निकाल लिए। अब थोड़ा सा हम एक बाउल में पानी डाल लेंगे। पानी के सहारे से अब चम्मच से हम जितना हो निकाल लेंगे। सूखा हाथ मत लगाइएगा, नहीं तो हाथों में चिपक जाएगा गुड़। थोड़ा सा पानी लगा लें या घी लगा लें हाथ में। अब चलिए हम थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लेंगे। चारों तरफ हम एक समान हम कर देंगे चिकन से। अब हम थोड़ा हाथों से घी लगा के ऊपर से भी हम चिकना कर देंगे। इससे क्या होगा, शाइनिंग बढ़िया बनेगा। अब देखिए हम थोड़ा सा हाथों में भी घी लगा लिए हैं। छोटा छोटा हम लोई जैसा, पूरी के लोई जैसा हम नींबू आकार जैसा हम उठा उठा के हम गोल बना के फिर थोड़ा सा दबा देंगे। उसके ऊपर से भी काजू डाल सकते हैं। देखिए हम थोड़ा सा उठाएं, पहले ही चिकना गोल करेंगे।
थोड़ा सा हम दबा देंगे। उसके ऊपर से एक हम काजू का रख के फिर से हम दबा देंगे। इससे जब सूख जाएगा तो बिल्कुल काजू नहीं हटेगा। देखिए ऐसे भी दबा देने से हम दबा दिए, थोड़ा भी निकल नहीं रहा है। बीच बीच में हम एक दो बना लेंगे, पानी लगाए या घी लगाए, हाथों में ज़रूर लगाते रहिए। इसको ठंडा होने मत दीजिएगा, गरम में ही जितना हाथ सह सके उतना ही गरम में आप इसे लड्डू बनाना शुरू कर दीजिएगा। ठंडा होने से क्या होगा, जम जाएगा, अब टाइट हो जाएगा तो आप बांध नहीं सकेंगे, तो हल्का गरम रहेगा, उसी समय आप बांध लीजिएगा। अगर आप चाहें तो देखिए हम पेड़ा बना लिए, अब लड्डू भी चाहे तो ऐसे लड्डू भी गोल गोल हम करके छोटे छोटे लड्डू हम बना लेंगे। मकर संक्रांति के दिन एक खाने का नियम होता है तो उस समय भी आप ये बना के रख सकते हैं। देखिए इस तरह से छोटे छोटे लोई नींबू का आकार का बना के आप बच्चे को दीजिए, बच्चे को सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है तो उन्हें भी ज़रूर खिलाइए। इस ट्रिक से बनाइएगा तो वो भी ज़रूर खाएंगे। देखिए सारे हम ढेर सारे बना के रेडी कर लिए। देखिए कितना बढ़िया शाइनिंग भी कितना है, ढेरों दो से तीन मंथ तक ये आराम से आप खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो पसंद भी आती होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिएगा,
दोस्तों में भी इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए आपको बिल्कुल नज़दीक से दिखा दे रही हूँ, कितना बढ़िया शाइनिंग भी है। देखने से ही बच्चे काफ़ी पसंद करके इसे खाने को चाहेंगे। तो एक बार इसे मकर संक्रांति के अवसर पे आप ज़रूर बनाइए, बना के खा के टेस्ट करके हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी।
थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।